आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूं 10 News of Coconut Oil Coconut Oil हमारे skin के लिए, hair के लिए, overall health के लिए बहुत ही जादा फाइदमन्द है तो इस coconut oil को आप किस तरीके से इस्तमाल कर सकते हैं 10 तरीका में बताऊंगी जिस तरीके से आप Coconut Oil को अपने skin, hair और health के लिए इस्तमाल कर सकते हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखे, वीडियो पसंद आए तो make sure वीडियो को लाइक करे, share करे और इसी तरीके का वीडियो तेखने के लिए मेरे चानल को जरूर सब्सक्राइब करें तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं Coconut Oil अंटी बैक्टिरियल, अंटी फंगल, अंटी कारसिनोजेनिक, अंटी इंफलमेडरी, अंटी ऑक्सिडन्ट है और कई सारे benefits है Coconut Oil के हमारे health के लिए, हमारे skin, hair के लिए और Coconut Oil, in fact, blood sugar level को भी control करने में काफी अच्छा है तो Coconut Oil के बहुत सारे, सिर्फ 10 ही नहीं और भी कई सारे benefits है मैं सिर्फ इस वीडियो में 10 users के बारे में बताऊंगी जो मुझे personally, मैं personally अपने day to day life में follow करती हूँ और मुझे फाइदा मिला है और मैं जस Coconut Oil को इस्तमाल करती हूँ, वो है Merit Vico Coconut Oil ये मैं बहुत महीने से इस्तमाल कर रही हूँ और मेरी दीदी भी इसे इस्तमाल करती है, मेरी मौसी भी इसे इस्तमाल करती है क्योंकि जब मेरी दीदी की शादी थे, उस टाइम घर में guests आये थे तो सभी ने ये Coconut Oil ट्राइ किया था और इतना ज़ादा पसंद आया सभी को कि सभी ने मंगाना स्टार्ट किया और उसे इस्तमाल करना स्टार्ट किया बहुत ज़ादा skin के लिए भी अच्छा है, hair के लिए भी अच्छा है और ये एकदम purest form में है तो आप इसे consume भी कर सकते है तो इसका जो purchasing link है वो मैंने description box पर provide किया है आप मेरे description box को check कर सकते है इससे पहले मैंने काफी सारे brands के Coconut Oil ट्राइ किया था इसमें और दूसरे Coconut Oils में जो फरक है जो दूसरे market में available होते है Coconut Oils वो dried Coconut से बना होता है ये Merit Vico Coconut Oil बना होता है tender Coconut से मतलब जो मलाई होता है Coconut की उस मलाई से बनाई जाती है जिसके वज़े से इसमें वो सारे properties होते है ये 100% extra virgin coconut oil है और बिलकुल cold pressed है और इसका जो price है वो मैं screen पर भी mention कर दूँगी जो मुझे सबसे जादा पसंद है इस Coconut Oil के वो है कि मैं इससे अच्छी तरीके से अपने make-up को remove कर सकती हूँ So it works excellent as a make-up remover Make-up को बिलकुल melt कर देता है and कोई residue नहीं रखता जैसे कि waterproof makeup हो अगर आपके अपने glittery eye, smoky eye loki है तो उसे भी in fact waterproof mascara को कितनी अच्छी तरीके से यह melt कर देता है यह easily liquid lipsticks को भी remove कर देता है जो smudge proof liquid lipsticks होते है उन्हें तो अच्छी तरीके से remove करता ही है बर जो bullet lipsticks होता है जो बहुत ज़दे creamy and sticky सा होता है काई बार उसके जो stain है वो lips पर रहे जाते है तो उस stain को भी आपको दूसरी बार यह coconut oil लेकर उसे remove करना है तो this is very good और यह skin को बिलकुल भी you know effect नहीं करता मतलब skin breakouts वगरा कुछ भी आप face नहीं करोगे this is the best part और आप अपने बच्चों के face पर जो भी प्रोग्राम्स या फंक्शन्स के लिए जो मेकप इस्तमाल करते हैं उस मेकप को भी आप इस coconut oil से easily remove कर सकते हैं skin के लिए बिलकुल अच्छा है क्योंकि मैं क्या करते हूँ में क्या करते हूँ मेकप को remove करने के बाद नहीं इसे अपने skin पर थोड़ी देर के लिए एक दो मिनिट के लिए छोड़ देती हूँ तो skin बहुत ज़्यादा soft feel होता है कई सरे alcohol based makeup removers भी market में मिलते हैं जो skin को dry out कर देता है which is not at all good for our skin तो आप इसे इसे इस्तमाल कर सकते हैं makeup को remove करने के लिए आप इसे as a body moisturizer या फिर body lotion की तरह इस्तमाल कर सकते हैं हर रात को सोनी से पहले आप इसे अपने body पे अपने hands and legs पे इस्तमाल कर सकते हैं अच्छी तरीकी से massage कर सकते हैं और सुबर जब आप उठेंगे तो आपके hands and legs बहुत ज़्यादा soft हो जाता है especially where ये winter season के लिए तो perfect है बट हाँ ये एक oil है एकदम 100% natural oil है तो इसमें थोड़ा सा oiliness तो होगा ही तो वो अगर आपको पसंद नहीं है तो आप अपने normal body lotion में 2 या 3 drops इसका लेकर उसे mix करके अपने hands and feet पर apply कर सकते हैं उससे इसका जो benefit है वो भी आपको मिलेगा और oiliness भी नहीं होगा डैंडुफ को ये बहुत अच्छी तरीके से remove कर देता है आपको इस coconut oil को एक चमच लेना है और एक चमच लेना है जो की डैंडुफ के लिए भी काफी अच्छा है और उस mixture को अच्छे से mix करने के बाद आपको उसे अपने सिर्फ scalp पर apply करना है तो इसे आप आधा गंडा के लिए रग देजिए उसके बाद आप शांपू कर लेजिए तो ये डैंडुफ की प्रॉब्लम को एक महीने में definitely reduce कर देगी आजकल जादे तर अटर प्रेते हुर आपकि व्यूत करेंBoy पर जाते हैं तक बाद reality कर्णी हो जाती हैं तो ये रफ प्रीजी हेRoR को बहीत अच olacak से स्वाफ टारेगे से सूफट और जूद बनात में पार रिफ हैं आपको इक मिर दो से अच्छी से अपने हेडय पर चंपी करनी एक टिप में दे सकती हूँ जब आप इसे थोड़ा सा वर्म करके अपलाई करें तो यह और भी अच्छी तरीके से आपके स्काल्प में पेनिट्रेट होता है और इसके बेनेफिट्स आपको और भी जल्दी मिलेंगे जब मैं पर्सनली facto करती हूँ एक बेनमाद वीक्ली 2 टाइमस मैं इसे अच्छे से अपने स्कैल्प पर मसाज करती हूँ अपने हीर लेंथ पर मसाज कॉर्टि Scheer मेरे हेर बहुत जादा सॉफ्ट फील होते हैं जब मैं इसे इस्तमाल करने के बाद शाम्पू करती हूं तो काफी अच्छा है आप एक बर जरू ट्राइ कर सकते हैं और यह बहुत जदा अफॉर्डबल भी है स्किन को मसाज करना बहुत जदे इंपॉर्टन है बलड सर्कूलेशन को इंप्रूफ करने के लिए ताकि स्किन पर एक अलग सा ग्लो आय स्किन टाइटन हो रिंकल्स फेड आउट हो तो मैं क्या करती हूँ? शावल लिने से पहले 5 और 10 मिनित पहले मैं अपने स्किन को 1-2 मिनित के लिए अच्छे से मसाज करती हूँ और फिर auth कोखना ओयल से मैं मसाज करना पसंद करती अटो और इसे मैं 5-10 मिनित के लिए वैसा हम स्किन मीन के चोड़ देती हूँ आपको सिर्फ फेस पर ही नहीं, नेक पर, हैंड्स पर भी इससे मसाज करना है यह बहुत अच्छा है आपके skin cells को soft बनाने में और skin radiance को enhance करने में और उसके बाद आप normal shower ले ले लेजे तो बहुत साथा skin soft and supple हो जाती है और radiant भी दिखती है आप सिर्फ अपने splittance पर इससे apply कर सकते हैं एक दो drops लेके रात को सोने से पहले सिर्फ अपने splittance पर इससे apply करें तो यह splittance की problem को बहुत जल्दी reduce कर देता है body scrub के लिए भी coconut oil काफी अच्छा है चावल का जो आटा मिलता है ना normal घर पे available होता है उस चावल के आटे के साथ आप एक चमच यह coconut oil mix कर दीजिए और उससे अपने body को scrub करके फिर आप शावल ले लेजिए तो बहुत अच्छे तरीकी से यह scrub करता है dead skin cells को remove करता है और coconut oil के वज़े से यह skin को soft बनाता है अगर आप के पास brown sugar available है तो brown sugar के साथ एक चमच coconut oil mix कीजिए अगर brown sugar नहीं है तो normal white sugar के साथ ही coconut oil mix करके फिर आप अपने lips को weekly एक बार scrub कीजिए इससे जो dead skin cells है वो remove हो जाता है और जो new skin layer है वो instantly hydrated होते है जिसे कि वो new skin layer बहुत जल्दी जब वो atmosphere के contact में आता है तो dry हो जाता है तो वो dryness नहीं होती क्योंकि coconut oil आपने mix किया है scrubber के साथ coconut oil काफी अची तरीके से moisturize करता है आपके lips को और lips pigmentation को भी remove करने में काफी help करता है तो आप अपने lips को हर रात सोने से पहले लिप्स पे coconut oil मसाज कर सकते हैं थोड़ा सा और उसे as a lip balm जैसे हम apply करते हैं वैसे ही coconut oil को अपने lips के उपर apply करके छोड़ सकते हैं इससे क्या है कि लिप्स सौफ्ट बनते हैं और लिप्स पिग्मेंटेशन भी यह help करता है remove करने में So yeah guys that's it for today's video I hope यह 10 फाइदे जो मैंने बताया है इस मेरिडविको coconut oil के इससे आप सब को help हुई है और अगर आप इस coconut oil को पुछिस करना चालते हैं तो description box पर मैंने link प्रवाइड किया है आप लोग और आप सब को पता चल गया है मैंने अपने vlogs में भी शेयर किया है इस coconut oil के क्योंकि मैंने कई सारे बड़े यूट्यूबर्स को भी देखा है इस coconut oil के बारे में बोलते हुए और वो पॉस्नली इस coconut oil को इस्तमाल करते हैं that's why मैंने इसे ट्राय करना स्टार्ट किया था so yeah stay blessed stay happy और अगर आपने इस coconut oil को ट्राय किया है तो नीचे कमेट करके जरुर मु